क्योंकि उसका रंग ऑरेंज होता है। चिंतामणि ब्रेसलेट सबको देने के बाद मुझे अपने लिए <laughs> एक और मंगवाना पड़ा। अ, और ख़ास करके जब मैंने लोगों का फीडबैक मुझे मिला कि इस ब्रेसलेट का उन पर क्या असर हो रहा था, किस तरह से हो रहा था, तो मैंने बचा के रखा था अपने लिए, पर नहीं बचा। खैर, so and, and I don't have any more, okay? <laughs> Uh, all right, let's start with uh, the orange chakra. Our relationship with others. इस चक्र का ताल्लुक किस चीज़ से होता है? दूसरों के साथ हमारे रिश्ते के बारे में। अब रेड वाला जो चक्र था उसका ताल्लुक था हमारे अपने से, सेल्फ लव से, और हमारे अपने सर्वाइवल इंस्टिंक्ट से और हमारे कामुकता से। इसका ताल्लुक है दूसरों के साथ हमारे रिश्ते के ऊपर। The orange ray is that influence or vibratory pattern wherein the mind-body-spirit complex expresses its power on an individual basis. जहाँ पर ये जो चक्र है इसका जो असर होता है या उसकी जो कंपनता का आकार होता है वो इस तरह से होता है जहाँ पर एक इंसान दूसरे इंसान से इंटरैक्ट करता है इंडिविजुअल बेसिस पे। मतलब कि इंटरैक्ट का मतलब इंटरैक्ट का मतलब इंटरैक्ट करना, ये क्या बात हुई? इंटरैक्ट करना मतलब बातचीत करना या पर्सनल लेवल पर, जैसे कि एक पति का पत्नी से या एक दोस्त का दोस्त से, इस तरह। तो orange ray energies which we experience in our daily lives are all about loving ourselves and loving others. This is where the game begins to get more complex and interesting. अब हर चक्र एक दूसरे से मिला हुआ होता है। ये नहीं है कि इसका काम ये करेगा तो उसका काम इसके अंदर नहीं आएगा। हर चक्र कहीं ना कहीं एक दूसरे से मिलता जाता है, एक सीढ़ी की तरह। और जब रोशनी ऊपर जाती है या ऊपर से नीचे आती है तो ऊपर के चक्र का असर नीचे वाले पे भी होता है, नीचे वाले चक्र का असर ऊपर वाले पर भी होता है। तो यहाँ पर वो कहते हैं ये हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हम खुद से कैसे प्यार करते हैं और दूसरों को कैसे प्यार करते हैं, उसका इससे ताल्लुक है। हमारे अनुभवों का, रोज़मर्रा की ज़िंदगी के अनुभवों का ताल्लुक है। यहाँ पर जो ये ज़िंदगी का जो खेल है मल्टी डायमेंशनल, ये और ज़्यादा मज़ेदार और उलझता जाता है। आमतौर पे हमने ये गेम जो ज़िंदगी का खेल है, ये हमने कोई फ्लैट गेम बोर्ड पर तो नहीं खेला है, लेकिन और यहाँ पर जब हम खेलते हैं तो हम यहाँ बहुत ज़्यादा नहीं खेला है, मतलब यहाँ पर ऐसा नहीं है कि हम खेल खेल रहे हैं, हमें तो पता भी नहीं कि ये खेल है, ये तो अब पता चल रहा है। तो अब हमें ये खेल बहुत समझदारी से खेलना है। लेकिन अब तक हम क्या करते आए हैं कि अब तक हम अपनी रोज़मर्रा की छोटी छोटी चुनाव जो करते हैं, रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जो हम कार्य करते हैं, चुनाव करते हैं, उसमें हम प्रेम के साथ जीना अब तक हमने पूरी तरह से नहीं सीखा है या उस तरह से हम नहीं करते हैं। हम इससे पहले हर ज़िंदगी का फैसला जीतने के लिए किया है, अपने फ़ायदे के लिए किया है कि अगर मैं ये करूँ तो मुझे क्या मिलेगा, अगर मैं ये करूँ तो क्या मेरा फ़ायदा होगा, अगर मैं ये करूँ तो कहीं मेरा नुकसान तो नहीं होगा। हर कदम पर हम अपने बारे में सोचते हैं, हमने दूसरों के बारे में कभी सोचा नहीं है, हमने जीतने के बारे में सोचा है, हमने फ़ायदे और नुकसान के बारे में सोचा है, हमने तर्क के बारे में सोचा है। यहाँ पर मेन मुद्दा होता है जीतना, सामने वाले से हमेशा एक कदम ऊपर रहना, एक स्तर ऊंचा रहना। और परेशानी ये है कि जब हम ये गेम, अब तक हम भी फ्लैट गेम बोर्ड पे एक तरह से खेलते आ रहे थे, दूसरे लोग भी फ्लैट गेम बोर्ड पे खेलते आ रहे थे, क्योंकि हमें पता नहीं था कि ये ज़िंदगी का जो गेम है ये मल्टी लेवल है, मल्टी डायमेंशनल है। तो यहाँ पर जो परेशानी आती है कि इस तरह से अगर हम ये खेल खेलते हैं ज़िंदगी का, ज़िंदगी को अब खेल बनाना पड़ेगा, क्योंकि ज़िंदगी दरअसल खेल थी और हमने उसे ऐसा नहीं समझा। अब हमें ये खेल इस तरह से खेलना है ताकि हम इससे ग्रेजुएट होके इस तीसरी घनत्वता के गेम बोर्ड से ऊपर उठें, उन्नति करें। उन्नति करने के लिए हमें उस मल्टी डायमेंशनल गेम बोर्ड, मतलब उसके नीचे उसके ऊपर हर स्तर पर हमें खेलना पड़ेगा, जहां पर हमें ज़रूरत पड़ेगी या जहां पर खास इस्तेमाल होता है प्रेम, ईश्वर के प्रेम और प्रकाश का और उसकी ऊर्जा का, ताकि हम अपने आम, दिल से काम लें, दिल जो कहता है उससे करें, to get our hearts right, ताकि जब हम प्रेम, ईश्वर के प्रेम और प्रकाश की ऊर्जा के द्वारा कोई कार्य करते हैं तो वो हमारे दिल को सही रास्ता दिखाता है और हम सही इस गेम में सही चुनाव करते हैं। यहाँ पर हमें अपने, यहाँ पर हार्ट चक्र की बात नहीं हो रही है। यहाँ पर जो, अगर आपको याद होगा, मैंने living the law of one के एक दूसरे सत्र में बताया था कि दिल का भी एक दिमाग होता है। यहाँ पर हमें अपने इस दिमाग के बजाय अपने दिल के दिमाग का इस्तेमाल करना है और सही इस्तेमाल करना है। यहाँ पर भौतिक तर्क इस्तेमाल नहीं करना है।
और हम चाहते हैं कि ये ऊर्जा और हमारा तर्क और हमारी, हमारे चुनाव यही दिल में रहें और दिल से हम इसका, इस कार्य को करें। क्यों? क्योंकि हम आध्यात्मिक उन्नति करके इस तीसरी घनत्वता से उठ के आगे की घनत्वताओं में ग्रेजुएट करके मुक्ति चाहते हैं, निर्वाणा चाहते हैं। ये जो बड़ा गेम बोर्ड है, इसके अंदर ऐसी ऐसी चीजें हैं जो हमें इस जिंदगी के खेल को खेलने में मदद करती हैं और इस मल्टी डायमेंशनल गेम बोर्ड को जीतने में मदद करती हैं। इनके one of those assets is our ability to work with and keep, keep clear the energy body pipeline to the heart chakra. इसका ताल्लुक हमारे हार्ट चक्र से डायरेक्टली नहीं है, लेकिन इनडायरेक्टली जरूरी है, जरूर है, क्योंकि जब हम सबसे मेन है कि इस गेम बोर्ड पे इस गेम को खेलने के लिए, ग्रेजुएट करने के लिए हमारे पास भगवान ने एक काबिलियत दी हुई है, एक शक्ति दी हुई है जो हमारे अंदर है, जिसके साथ हमें काम करना है और वो बहुत ज़रूरी है। और वो है हमारे ये जो चक्रों की पाइपलाइन है, इसके अंदर कचरा फंसने नहीं देना है। इसके अंदर हार्ट चक्र तक हमारी नीचे से आने वाली ऊर्जा हार्ट चक्र तक पहुंचे, उस वजह उसके लिए हमें इस पाइपलाइन को अनब्लॉक्ड और क्लियर रखना है। आम, मैं सोच रही हूँ कि ये सेशन को दो तीन हिस्सों में रिकॉर्ड करूँ, ये सेशन लंबा है, अच्छा छोड़ो। तो आम, जब हम अपने मूलाधार चक्र को क्लियर और अनब्लॉक्ड करने में कामयाब होते हैं, जैसे जैसे कि साधारण तौर पे अगर हम बोलें तो हम अपनी कामुकता, हमारी सेक्सुअलिटी को अपनाते हैं, समझते हैं, एक्नॉलेज करते हैं और आम, हमारे जिंदा रहने की, जीने की इस धरती के ऊपर हमारी जो अप्रोप्रिएटनेस ऑफ इंस्टिंक्ट है, अप्रो एक मिनट, जीवित रहने की, रहने के लिए हमारी प्रवृत्ति की उपयुक्तता की पुष्टि करते हैं। आ, जब हम अपने मूलाधार चक्र को रोजमर्रा के अपने चुनावों में, अपनी जिंदगी में उसको चेक करते हैं और कि वो ब्लॉक ना हो जाए, चेक करते हैं मतलब ऐसा कोई चेक करने का तरीका नहीं है, ये है कि आप उसे खुला रखो और जो भी चुनाव करो वो सही तरीके से करो। अम, अगर आपने रेड रे वाला सुना है तो उसके अंदर सेक्सुअलिटी और सर्वाइवल, इन दोनों चीज़ों को संतुलित कर कर चलो। जब आप अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में ऐसा करते हैं तो ये डेफिनेट है कि जब हम ये ऐसा करते हैं और ये जो चेकलिस्ट है इसको हम आ, देखते हैं कि हाँ हमने ये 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 आज दिन में ये ये काम किए और उनको सही तरीके से किया। अगर आपको याद हो तो पा ने अपने चक्रों को अनब्लॉक रखने का, चेक करने का एक चेकलिस्ट का तरीका बताया है, जिसमें आप सेवन कलर के पेन्स यूज करोगे और रोजमर्रा की आपकी जो कार्य हैं, सोच है, उन सबको लिखोगे रात को बैठ के और उन्हें उस कलर के पेन से चेक करोगे कि इसमें मेरा कौन सा चक्र पॉजिटिव गया और कौन सा मैंने ब्लॉक किया या नेगेटिव गया। तो उसे या तो ऐसे करोगे या तो ऐसे करोगे, टिक या क्रॉस। आगे आ, ये दो चार चीजें हमें, खास करके दो चीजें हमें रोज चेक करनी है। क्या मैं अपनी कामुकता या एक कामुक अस्तित्व होना स्वीकार करता हूं कि मैं, मैं मुझ में, हर इंसान में होती, जानवर में भी होती, पेड़ पौधों में भी होती, तो इसमें कोई शर्म की बात नहीं है। तो क्या मैं एक कामुक इंसान बनना या मेरी कामुकता जिस स्तर पर भी है, इधर है, इधर है, इधर है, इधर है, गे है, ट्रांसजेंडर है, लेस्बियन है, बाइसेक्सुअल है, होमोसेक्सुअल है, हेट्रोसेक्सुअल है, जो भी है और जैसा भी है, कम है ज्यादा है, क्या मैं उसे स्वीकार करता हूं कि मैं अपनी कामुकता में खुश हूं, मुझे किसी से शर्म नहीं आ रही, एडिक्शन की तरफ नहीं जाना है, बस बिना मतलब का नहीं करना है, फीलिंग होनी चाहिए अंदर। कामुकता का मतलब ये नहीं है that you go around having sex, के आप इससे भी कर रहे हो उससे भी कर रहे हो, जिसको देख रहे हो उसको देख के आपके दिमाग में आ, सेक्स की भावनाएं उत्पन्न हो रही हैं, वो कामुकता नहीं है। कामुकता है कि आपके अंदर जीने की और खुश रहने की एक ललक पैदा है और आ, है वो पूरे दिन में। और दूसरा, इस धरती पर जीना, क्या मैं इंजॉय कर रहा हूं, क्या मैं खुश हूं, क्या मैं आ, इस धरती पर अपने आप को जैसा मैं हूं वैसे एक्सेप्ट करता हूं? अगर हाँ तो हम आगे बढ़ सकते हैं। अगर आपको, अगर ये इसमें कहीं पर भी क्रॉस है कि नहीं मैं तो जीना नहीं चाहता, ये जिंदगी कितनी बेकार है, मुझे कैसा, हम सब करते हैं कभी ना कभी, मैंने भी बहुत किया है, तो ये गलतियां हम करते हैं। लेकिन अगर अब आपको एहसास होता है कि आपने ये गलती की है, अब वक्त आ गया कि इस मल्टी डायमेंशनल गेम बोर्ड पे आप इसको बदल कर पॉजिटिव में बदलें। और सेक्सुअलिटी जहां तक आती है, बहुत सारे एक यही दिक्कत है, इस बारे में मैं पहले भी बताना चाहती थी जब मैं ओनली प्लैनेट ऑफ चॉइस कर रही थी, लेकिन आ, मैंने कहा कि बाद में वक्त आने पर बताती हूँ। क्या है कि बहुत सारे लोगों को, आई मीन ऑब्वियसली कुछ लोग रा लॉ ऑफ वन जब मैं कर रही थी, अप्रॉक्सीमेटली आई थिंक 25 टू 35 ये 10 चैप्टर्स जो थे वो कामुकता पे थे, संभोग पे थे और उसके द्वारा आध्यात्मिक उन्नति कैसे करनी है उस पे थे। अब लोगों ने इसे क्या समझा ये मुझे नहीं पता। एक तरफ ये था कि कुछ लोग तो मजे ले रहे थे, आपको भी पता है कौन मजे ले रहे थे, और एक तरफ कुछ लोगों को शर्म आ रही थी कि ये कैसे बात कर रही है, मतलब दूसरों के सामने, परिवार के सामने इन सब्जेक्ट्स के बारे में सुनना, बात करना, उनको हमारी परवरिश ऐसी है खास करके हमारे देश में कि, और कुछ लोगों को बुरा लग रहा था, गुस्सा भी आ रहा, आई मीन ऐसा मुझे लगता है, मुझसे किसी ने कहा नहीं पर बुरा लग रहा था। एक ने कहा था कि कैसे आप एक औरत होके ऐसी बातें कर सकते हो? क्यों भाई, तुम्हारे माँ बाप ने सेक्स नहीं किया होता तो तुम पैदा नहीं होते, उनके माँ बाप ने, तुम्हारे नाना नानी ने नहीं किया होता तो तुम्हारे माँ बाप पैदा नहीं होते, उनके माँ बाप ने नहीं किया होता तुम्हारी पीढ़ी कहाँ कहाँ से आती? तो किया तो सबने है। जितने इस ब्रह्मांड में भगवान रह चुके हैं उन्होंने भी कभी ना कभी कहीं ना कहीं किसी भी तरीके से किया हो, चाहे वो लाइट एनर्जी से किया हो, फिजिकली नहीं किया हो, किया तो सभी ने है। क्योंकि जो कामुकता है, जो सेक्सुअलिटी है, जो सेक्सुअल एनर्जी एक्सचेंज है, वो ऊर्जा का आदान प्रदान है और वो आपको अगर सही तरीके से किया जाए तो आपको आध्यात्मिक उन्नति की तरफ ले जाता है। ऐसे ही नहीं, हमारी धर्मों में भी जैसे ही लड़का लड़की बड़े हो जाते हैं तो सब कहते हैं कि भाई शादी कर लो। क्यों शादी कर लो? क्योंकि ये कामुकता बहुत ही नेचुरल है, ये हर एक के अंदर कभी ना कभी तो जागृत होगी, छोटे ही उम्र में शुरू हो जाती है जागरूक इसकी इच्छा। तो इधर उधर मुंह मार के तो गलत तरीके से करने के बजाय एक इंसान से प्रेम करो, शादी कर लो और उसके साथ अपनी इस चक्र को फ्री फ्लोइंग रखो प्रेम के द्वारा, एक दूसरे से प्रेम के द्वारा। और प्रेम एक एक आ, क्या कहते हैं, एक सर्कल है जो कभी नहीं खत्म होता। आप प्रेम से शुरू होते हो, कामुकता पर आते हो, सेक्सुअलिटी पे, मतलब कि आप अपने प्रेम का इजहार अपने शरीर के द्वारा करते हो और शरीर के द्वारा करने से प्रेम और बढ़ता है। शादी के अंदर एक शारीरिक रिश्ता अगर ना हो या दोनों में से एक भी आ, संतुष्ट ना हो तो शादी में परेशानियां आने लगती हैं, पति इधर उधर मुंह मारने लगता है, औरतें इधर उधर मुंह मारने लग जाती हैं, और ये इसमें कोई छुपाने वाली बात नहीं है, बहुत सारी औरतें करती हैं। और अगर दोनों एक दूसरे से खुश नहीं हैं तो कई बार दोनों एक मुंह मार रहे होते हैं। और अगर दोनों एक दूसरे को जानते हैं और उनका इरादा गलत नहीं है तो इसमें कुछ बुराई भी नहीं है। ये अब पता चलता है, वो जो ra ने LAW OFONE में कहा था, उसने ये तो नहीं कहा, उसने ये कहा था कि अगर आपने अब शादीशुदा हो तो एक दूसरे से अपना वादा करके बैठे हो, उस वादे के तहत एक दूसरे को संतुष्ट रखने की जरूरत है। लेकिन कई बार क्या होता है, मन में प्यार होने के बावजूद एक दूसरे की कामुकता को समझना मुश्किल हो जाता है, और एक का प्रेफरेंस कुछ होगा, दूसरे का प्रेफरेंस कुछ होगा। प्रेफरेंस से मैं जेंडर की बात नहीं कर रही हूँ, मतलब समबडी अलग-अलग तरीका होता है सबको अपनी कामुकता का इजहार करने का। हो सकता है पति का पत्नी को पसंद नहीं आए, पत्नी का पति को पसंद नहीं आए, या समझ में ना आए। आपको याद होगा अगर आपने LAW OFONE देखी है तो मैं और भी वीडियोस में समझा चुकी हूँ कि हर एक के प्रेम का इजहार करने की भाषा अलग होती है। अगर आपने मेरे numerology एक्सप्लेन्ड की प्लेलिस्ट में दो वीडियोस हैं जिसमें बताया है कि ये नंबर अगर कुछ लोगों के हैं तो नंबर्स अलग-अलग जगह पे, तो वो प्रेम का इजहार कैसे करते हैं, और अगर ये नंबर्स हैं तो वो अपने प्रेम का इजहार कामुकता में कैसे करते हैं, संभोग में कैसे करते हैं। तो ये दोनों जो हैं ये अलग-अलग बातें हैं। आप प्रेम का इजहार रोजमर्रा की जिंदगी में चलते फिरते किस तरह से करते हो और बिस्तर में कैसे करते हो या बेडरूम में कैसे करते हो, ये दोनों अलग हैं लेकिन दोनों जरूरी हैं। डिवोर्सेस इसीलिए होते हैं, सेपरेशन होते हैं, मनमुटाव होते हैं, क्योंकि दोनों में से एक जो है वो इस चीज को लेके एक अपने पति या पत्नी को संतुष्ट नहीं कर पा रहे, या तो उनमें खुद में कमी है या सामने वाले में कमी है। और जब मैं कहती हूँ कमी है तो कमी ये नहीं है कि उनसे होता नहीं, लेकिन शायद उन्हें करना नहीं आता सही तरीके से, सामने वाले की इच्छा के मुताबिक। तो मर्दों को बहुत तकलीफ हो गई ये सुनकर। अगर मैं कहूंगी कि शायद मर्द को करना नहीं आता और औरत को खुश नहीं कर पाता, उनका ईगो हर्ट होता है। लेकिन आम तौर पर उसकी वजह कुछ और होती है।
ऐसा नहीं है कि करना नहीं आता, नेचुरली सभी को करना आता है, लेकिन उसकी बहुत सारी वजह होती है और बहुत सारे लोग इस बात को समझ नहीं पाते। किसी ने मुझसे ये कहा था उस दौरान, LAW OFONE के दौरान, कि आप कैसे ये बातें कर लेती हैं, अगर हमें ये वीडियो किसी के साथ शेयर करना है LAW OFONE का, तो मेरे दोस्त क्या सोचेंगे, मेरे घर वाले क्या सोचेंगे कि यहाँ पे तो ऐसी बातें होती हैं। तो क्या हो गया, छुप के तो आप अकेले में ये सुनते हो ना, मजे भी लेते हो, सपने भी देखते हो। तो अगर ये गलत होता तो फिर इसका मतलब आप गलत कर रहे हो, आप छुप के कर रहे हो वो गलत कर रहे हो, छुप के सुन रहे हो, समझने की कोशिश कर रहे हो वो गलत कर रहे हो, क्योंकि इसमें शर्म की कोई बात नहीं है, शर्माने की कोई बात नहीं है। दूसरा, अगर लोगों को ऐसा लगता है, क्या वो घर जाके अपनी पत्नी के साथ बैठ के ये वीडियो देख के बातें नहीं करते होंगे, या उन्हें नहीं दिखाते होंगे, या दोस्तों के साथ बैठ के बातें नहीं करते होंगे? तो फिर अगर अकेले में करते हो, दोस्तों के साथ या पत्नी के साथ बैठ के या पति के साथ बैठ के करते हो, तो इसमें गलत क्या है? क्योंकि भगवान ने बनाया है इसे। लेकिन ठीक है, हमारा समाज, हमारी सभ्यता, हमारी परवरिश कुछ इस तरह से है कि बहुत सारे लोगों को इसमें समझने में, सीखने में, अब जब तक आप इसके बारे में पढ़ोगे नहीं, सीखोगे नहीं, कोई आपको सिखाने वाला नहीं होगा, समझाने वाला नहीं होगा कि इसके द्वारा आध्यात्मिक उन्नति कैसे करनी है। अगर आपको आध्यात्मिक उन्नति करनी है तो ये उसका एक अहम हिस्सा है और हो सकता है आपके लिए, जिसके द्वारा आपकी आध्यात्मिक उन्नति तेजी से हो सकती है। अगर आप अकेले हैं तो आपका कोई फिर आपके पास चारा नहीं है, फिर तो आपके पास सिर्फ मेडिटेशन ही चारा है। लेकिन अगर आप अकेले नहीं हैं, आप शादीशुदा हैं, तो या आप शादी करने वाले हैं, तो शादी के बाद आपकी, आपका रिश्ता, एक तो मेन बात यह है कि एक तो आपका, आपकी शादीशुदा जिंदगी सुखी रहे और आपका रिश्ता सुखी रहे। दूसरा, आप दोनों में आपस में मियाँ बीवी में कोई शिकायत का मौका ना मिले, या अगर आप शादीशुदा हैं तो अगर शिकायतें हैं तो आप उसको दूर कर सकें। इसके बारे में LAW OFONE में और उसके।